नमस्कार दोस्तों, 2023 में क्या दो लाख पदों की शिक्षकों की भर्ती निकल के आने वाली है दोस्तों उत्तर प्रदेश में? दोस्तों कंप्लीट डिटेल आपको यहाँ पे देंगे कि फॉर्म कब से भरना शुरू किया जाएगा और दोस्तों क्या आपको अपनी तैयारी जारी रखनी चाहिए या फिर अपने घर आप लौट जाएं, और क्या दोस्तों वैकेंसी का नोटिफिकेशन कब तक आएगा, क्या इस महीने में आएगा या फिर जून में आएगा, मई में आएगा, कब तक आएगा। दोस्तों कंप्लीट डिटेल यहाँ पे देंगे क्योंकि लगातार दोस्तों यहाँ पे बच्चे परेशान हैं और यहाँ पे उनको समझ में नहीं आ रहा कि क्या करें। दोस्तों जो लोग यहाँ पे B.ED किए हैं, D.EL.ED किए हैं और टेट क्वालिफाई हैं, उनको ऊपर क्या बीत रही है दोस्तों वही जान सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट डिटेल बताऊंगा। वीडियो आपके काम की लगे तो वीडियो को लाइक करना दोस्तों। अगर आप चाहते हैं कि आपके पास शिक्षक भर्ती से रिलेटेड जो भी खबर हो, अपडेट हो, पहुँचता रहे हंड्रेड परसेंट सही वाला, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्तों। यहाँ पर आपके लिए हंड्रेड परसेंट रियल जो भी अपडेट होता है, खबर होता है, लेके आते रहते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे बात आ जाती है दोस्तों कितने पदों की भर्ती निकल के आएगी। दोस्तों चार साल से बच्चे यहाँ पे इंतजार कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, चार साल से बच्चे इंतजार कर रहे हैं और बाहर कोचिंग कर करके थक गए हैं। तो यहाँ पर आपको ये भी बताएंगे कि क्या आपको अपने घर लौट जाना चाहिए, क्योंकि आपको पता होगा जो शिक्षकों का भर्ती से रिलेटेड जो भी यहाँ पे कोचिंग है, सबसे ज़्यादा जो हब माना गया है तैयारी करने का उत्तर प्रदेश में दोस्तों यहाँ पे प्रयागराज है, जहाँ पे कि आप यहाँ पे आईएएस की भी कोचिंग बच्चे करते हैं और शिक्षक। तो यहाँ पे मैं शिक्षक भर्ती से रिलेटेड बात हम यहाँ पे करने वाले हैं इस वीडियो में। तो क्या आपको अपने घर लौट जाना चाहिए या फिर अपना वहाँ पे जो, क्योंकि बच्चे बाहर हैं तो खर्चा लग रहा है, क्योंकि किसी का पाँच हज़ार किसी का दस हज़ार रुपये इस तरीके से महीने खर्चा है, और कितना घर से मांग के तैयारी करें, एक साल होता है, दो साल होता है। दोस्तों बहुत लोग तैयारी कर चुके हैं, बस वो इंतजार करें कि वैकेंसी निकल के आए, उसके बाद वो पेपर दें, उसके बाद उनके मन की इच्छा तो पूरी हो कम से कम। तो दोस्तों यहाँ पे क्या बात, आपको सबसे पहले मैं ये बात करना चाहता हूँ कि वैकेंसी तो देखिए आएगी, इतना तो बात कंफर्म है दोस्तों। बस आप यहाँ पे थोड़ा सा बहुत बच्चे अपना जितना इंतजार था उसको खो दिए, बहुत सारे बच्चे अपने घर लौट गए हैं। तो क्या अगर आप बाहर हैं या फिर घर पे ही हैं, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो क्या आपको अपनी तैयारी फिर से शुरू करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, और किस तरीके से तैयारी करनी चाहिए, कितने घंटे तैयारी करनी चाहिए, और अगर आप कोई काम कर रहे हैं पार्ट टाइम तो क्या आपको उसको छोड़ देना चाहिए, फिर से तैयारी में आ जाना चाहिए, वो भी आपको यहाँ पे बताएंगे दोस्तों। थोड़ा सा ये वीडियो थोड़ा अलग होने वाला है और यहाँ पे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो सबसे पहली बात यह है कि दोस्तों यहाँ पर देखिए केंद्र द्वारा निर्देश अभी दिया गया हाल ही में, जिसमें बताया गया है कि उत्तर प्रदेश में दो लाख से ज़्यादा पद खाली हैं, उसको जल्द भरा जाए केंद्र द्वारा। दोस्तों आपको बता दें केंद्र द्वारा यहाँ पर निर्देश दिया गया है। इसके साथ अभी बात कर लेते हैं बिहार में, तो बिहार में तो नोटिफिकेशन निकल के आ गया दोस्तों, और उत्तर प्रदेश में भी जल्द नोटिफिकेशन निकल के आ जाएगा कि इसका फॉर्म भरा जाएगा और कितने पदों की भर्ती निकल के आएगी, क्या दो लाख में सच में भर्ती निकल के आने वाली है। तो आपको बता दें दोस्तों दो लाख पदों की भर्ती तो निकल के नहीं आएगी, ऐसा लोगों को लग रहा है। जो भी यहाँ पे कोचिंग के शिक्षक, जो भी teacher हैं, उनको उनसे जब यहाँ पे वार्तालाप हुई, बात हुई, तो उन्होंने बताया कि दो लाख तो नहीं निकल के आएगी, लेकिन पचास से लेके साठ हज़ार या फिर अस्सी हज़ार इतनी वैकेंसी निकल के हंड्रेड परसेंट यहाँ पे आने की संभावना है दोस्तों। और कब तक है दोस्तों, चलिए वो बताते हैं आपको। देखिए अभी आपका अप्रैल चल रहा है, मान लीजिए अप्रैल खत्म होने वाला है, मई जून दो महीने के अंदर दोस्तों, और मैक्सिमम गया तो तीन महीने, तीन महीने के अंदर ऑफिशियल नोटिफिकेशन शिक्षकों की भर्ती का जारी किया जा सकता है कि कितने पदों की वैकेंसी निकल के आएगी और जो भी उसके बारे में डिटेल रहेगा कंप्लीट आपको उत्तर प्रदेश में जो यूपी प्राइमरी teacher की वैकेंसी है उसका आपको नोटिफिकेशन ऑफिशियल देखने को मिल सकता है दोस्तों। एक देखिए संभावित है हंड्रेड परसेंट, यहाँ पे ऐसा नहीं कि आएगा ही, लेकिन एक दोस्तों यहाँ पे नाइन्टी नाइन परसेंट, क्योंकि चार साल से यही हो रहा है दोस्तों, लेकिन वैकेंसी निकल के अभी तक नहीं आई, लेकिन इस बार आएगा क्योंकि केंद्र द्वारा निर्देश जारी करके बोला गया है कि दो लाख वैकेंसी उसको जल्द से जल्द भरा जाए। तो एक बात आपको कंफर्म हो गया कि वैकेंसी निकल के आएगी। अब दूसरी बात आ गई कि तैयारी आपको कैसी करनी है। अगर आप बाहर रह रहे हैं, अगर आप रूम लिए हैं तो अभी मत छोड़िए, दो चार पाँच महीने आप और देख लीजिए। अगर वैकेंसी निकल के नहीं आता है तब आप अपने घर लौट सकते हैं, या फिर जो भी आपको काम आपने सोचा है आप उस तरीके से उसको कर सकते हैं। जैसे कि बहुत बहुत सारे लोग सोचते हैं कि जॉब ज्वाइन करना है, पार्ट टाइम जॉब, तो आप वो कर सकते हैं। अभी आपका मेन फोकस होना चाहिए तैयारी पे। और तैयारी किस तरीके से करना, ऑफलाइन की ऑनलाइन, दोस्तों जिस तरीके से आपको समझ में आता है, मैं यही बोलता हूँ जिस तरीके से आपको समझ में आता है। अगर आपको ऑनलाइन समझ में आता है तो आप ऑनलाइन कर सकते हैं, ऑफलाइन आता है तो आप ऑफलाइन कर सकते हैं। अगर आप घर पे हैं और यहाँ पे अगर आप किस कोई जॉब कर रहे हैं, पार्ट टाइम जॉब कर रहे हैं, आपको लगता है कि वैकेंसी निकल के आने वाली है, तो दोस्तों आपको मैं यही कहूँगा कि आप कोई भी कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं। सुपर टेट का बहुत सारे कोचिंग, मैं कोचिंगों का नाम नहीं लूँगा, जो भी आपको अच्छा लगता है कोचिंग, उस कोचिंग में आप ज्वाइन कर सकते हैं। हज़ार दो हज़ार रुपया फीस है, कोई ज़्यादा भी फीस नहीं है ऑनलाइन का। जो दो तीन घंटा पढ़ाया जाता है लेक्चर, आप उसको रिकॉर्ड करके भी रख सकते हो, या फिर आप उसको जब भी आपको समय मिलता है तब आप उसको देख के अपना रिवाइज कर सकते हो। अगर आप अपना प्रैक्टिस बनाए रखेंगे तो वैकेंसी निकल के आएगी तो आपको पेपर में बैठने में डर भी नहीं लगेगा और आप अच्छे से पेपर वहाँ पे क्वालिफाई भी कर लेंगे, नौकरी भी आपको मिल जाएगी। लेकिन वहीं पर अगर आप घर लौट जाते हैं और अगर आप तैयारी करना छोड़ देंगे तो उसके बाद अगर आप दोबारा से तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों मैं आपको लिख के दे रहा हूँ कि आपको फिर से वही रूटीन पकड़ाने में बहुत टाइम लगेगा। अगर आप तीन महीना छोड़ देना तो तीन महीना को कवर करने के लिए कम से कम छः महीना या फिर नौ महीना का भी टाइम आपको लग सकता है। यहाँ पर दोस्तों आपको लग रहा होगा कि ये बात झूठ है, लेकिन ये बिल्कुल फैक्ट वाली बात है दोस्तों। जो लोग इस बात से राजी होंगे नीचे कमेंट जरूर करना दोस्तों कि आपको क्या लगता है आपकी तैयारी हंड्रेड परसेंट सही हो गई है। तो एक बार सॉल्व पेपर उठा के उसको अनसॉल्व करके देखिए, पता चल जाएगा कि इस तरीके से बस दो तीन महीने पढ़ाई छोड़ दिए, उसके बाद सॉल्व पेपर सॉल्व करिएगा। अभी अगर अगर मान के चलिए आपका एवरेज आ रहा है कि फिफ्टी से लेकर दोस्तों एट्टी परसेंट का एवरेज अभी अगर आपका पकड़ के चल रहा है तो आप देखेंगे कि ट्वेंटी फाइव परसेंट तक आपका जो भी यहाँ पे पासिंग नंबर है वो घट जाएगा, क्योंकि आपने तीन महीने का गैप यहाँ पे कर दिया। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या काम करना है कि अपनी तैयारी जारी रखनी है। अगर आपने अपनी तैयारी छोड़ दी है तो फिर से तैयारी में आप लग जाइए, क्योंकि अब सबसे ज़्यादा काम आपको क्या करना है कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर सकते हैं उतना सॉल्व करिए। यही दोस्तों इसमें मेन तरीका है, क्योंकि जितने लोग क्वालिफाई किए उनसे जब हमने यहाँ पे बात किया तो उन्होंने यही बोला कि कोई भी एग्जाम दोस्तों, ऐसा नहीं कि बस सुपर टेट, कोई भी एग्जाम अगर आपने टेट भी दिया होगा तो आपको पता होगा कि किस तरीके से हमने पढ़ाई किया है। अगर आप सुपर टेट दे रहे हैं तो टेट आप क्वालिफाई होंगे या फिर CTET क्वालिफाई होंगे, तो उसमें ज़्यादा आपको बताने की ज़रूरत नहीं किस तरीके से तैयारी करनी है, बस आप अपनी तैयारी जारी रखिए। और भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के जो वैकेंसी निकल के आती है, जैसे कि एसएससी हो गया, बैंक हो गया, तो ये सब भी फॉर्म आप अप्लाई करते रहा करिए, क्योंकि दोस्तों इसमें भी आप यहाँ पर एग्जाम देंगे तो कुछ आपकी प्रैक्टिस बनी रहेगी। तो दोस्तों इस तरीके से कुछ यहाँ पे बात था दोस्तों। जैसे कोई और अपडेट निकल के आता है वैकेंसी से रिलेटेड कि प्राइमरी teacher का, तो दोस्तों उसका अपडेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और आपको क्या लगता है कि कब तक वैकेंसी निकल के आएगा, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे बच्चों के मन में अलग अलग सवाल रहता है, तो आप नीचे कमेंट करेंगे तो और लोगों को उस बारे में पता चलेगा, तो नीचे कमेंट जरूर करिएगा। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा, आपके काम की लगी हो, तो वीडियो को लाइक तो जरूर करना दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं दूसरे वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।